पिछले साल व्हाट्सएप एक नई प्राइवेट पॉलिसी लेकर आया था, जिसके तहत व्हाट्सएप का डाटा फेसबुक, इंस्टाग्राम और पार्टनर कंपनियों के साथ शेयर किया जा सकता है। यानी कि आप जो चैट करते हैं उसका डाटा एक कंपनी से लेकर दूसरी कंपनी तक आराम से दिया जा सकता है, जिसको लेकर सीसीआई ने जांच शुरू की तो व्हाट्सएप और फेसबुक ने सीसीआई की जांच को ही गलत बता दिया और जांच के खिलाफ दिल्ली हाईकोर्ट में अर्जी दाखिल कर दी। जहां सिंगल बेंच ने उस वक्त याचिका को खारिज कर दिया था, लेकिन इसके बाद दोनों सोशल मीडिया कंपनियों ने हाईकोर्ट की डबल बेंच के सामने अर्जी दाखिल की थी। अब हाईकोर्ट की डबल बेंच ने इनकी अर्जी को आज खारिज कर दिया है। इस पूरी खबर पर ज्यादा जानकारी के लिए हमारे साथ जुड़ चुके हैं दानिश। दानिश, बताइए किस तरह का रहा ये व्हाट्सएप और फेसबुक के लेकर जो अर्जी दी गई थी, क्या रहा उसमें आज?
देखिए, दिल्ली हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस लेड बेंच ने व्हाट्सएप और मेटा की याचिका को खारिज करा है और व्हाट्सएप और मेटा चाहते थे कि जो सीसीआई का प्रोब चल रहा है व्हाट्सएप की नई प्राइवेसी पॉलिसी में, उस पर दिल्ली हाई कोर्ट उनको किसी तरह का रिलीफ दे, लेकिन चीफ जस्टिस के बेंच ने भी उनको किसी तरह का रिलीफ नहीं दिया है। जजमेंट डिलीवर करते हुए दिल्ली हाई कोर्ट ने ये बात ऑब्जर्व करी है कि इस प्ली को डिसमिस इसलिए किया जा रहा है क्योंकि ये प्ली डिवॉइड ऑफ मेरिट्स है और जो सीसीआई का प्रोब है व्हाट्सएप की नई प्राइवेसी पॉलिसी पे वो कंटिन्यू होता रहेगा। खैर, ये दोनों कंपनीज ने दिल्ली हाई कोर्ट को वापस अप्रोच करा था और ये चैलेंज कर रहे थे दिल्ली हाई कोर्ट के पहले के ऑर्डर को, जो इस व्हाट्सएप की प्राइवेसी पॉलिसी के बिल्कुल अगेंस्ट गया था। और इन दोनों कंपनीज को थोड़ी बहुत उम्मीद थी कि चीफ जस्टिस कोर्ट में इनको किसी तरह की रिलीफ मिल सकती है, लेकिन एक काफ़ी लंबी हियरिंग के बाद दिल्ली हाई कोर्ट के बेंच ने यह डिसाइड करा है कि जो सीसीआई का प्रोब है वो चलता रहेगा और दोनों ही कंपनी यानी कि व्हाट्सएप और मेटा की याचिका को खारिज कर दिया गया है।